हेलो टेडर्स वेल्कम तो एलाइस विलू मैं हुटी पैन को गई और आज हम बात करेंगे कुरूड आल प्रिवाट पॉइंट चपोर और रेजिस्टेंट और मर्केट ट्रेंड और मर्केट रेंज और आज कुरूड क्या होने होला है उसका उपर भी हम थोड़ा बहुत बात इस रेजिस्टेंट 5120 और 2nd 5168, 3rd 5206 और 1st support 5015, 2nd support 497 to 3rd 4948 और यह देली चार्ट अब देख सकता है देली चार्ट में अब भी अप्रेंड में है तो अप्रेंड में क्यों है मैं इसका उपर थोड़ा बता हूं ज्यादे ज्यादा तो इसमें 150 वाद भिए भी डाल देता हूं मैं और इसका थोड़ा चेंज कर देता हूं तो इन में ऐसे देख सकता है आप मैंने चार मोविं अबरेस उसक्या राइट तो मोविं अबरेस भी इसका भी चेंज कर देता हूं तो शिम्पल है, एक्सपन्चनल कर देता हूं, इसको तो एक्सपन्चनल है और इसका भी देख लेता हूं, यह भी सिम्पल है, इसको एक्सपन्चेल बना देता, 50 moving average, exponential, और राइट, तो इसमें थोड़ा, इसको, ओके, तो इसमें अब देली में देख सकता है, देली में क्या है, यह आप देख सकता है, यह आप देख सकता है, यह तो हन्द एक्सपन्चनल, 150, 150 moving average, तो यह क्या है, तो यह क्या है, तीनों आप देख सकता है, कहां से लेके, लास्ट आप, इस एरिया से, एराउंड 2017, 2018 से, continuously daily, यह आप trend में ही है, right, continuously आप देख सकता है, यह आप trend में है, और बाद में थोड़ा बहुल, retracement देता है, तो देख सकता है, यह market गिया, swing high, low, higher, lower low, higher low, higher low, higher, तो next supporting level, और 3rd में आपको supporting level यहां पर भी देख सकता है, 4931, क्योंकि आप देख सकता है, पहले, first time, 150, sorry, 100 moving average चे बाउंस बेख हुआ, next, 100 moving average चे बाउंस बेख हुआ, तो यहां पर भी 100 moving average में, 1, 2, 3, 3 times आप देख सकता है, 100 moving average चे बाउंस बेख हुआ है, market, तो आगे भी आप देख सकता है, 52 already cross कर दिया, मुझे लगता है, 100 talk to आ नहीं चेहिए, और 100 चेहिए, फिर से bounce back कर सकता है, यहां पर, क्योंकि यह bounce back होगा या नहीं होगा, उसके लिए हमको confirmation करना पड़ेगा, जैसे कहां पर confirmation मिला था, यहां, तो यहां bounce back हुआ, तो यहां यहां यह candle ने हमें confirmation क्या हुआ है, कि यहां से market उपर जाने वाला है, right, CCI, and then next, यहां पर थोड़ा confirmation दिया था, लास में आप हमें confirmation कहा दिया, यह, right, CCI 0, crossway, store stick भी 100% confirmation, तो नो 1, 2, 3, 3 confirmation मिला हमें, कि market उपर जाने होला है, यहां से, और एक trend line draw करेंगे, तो यहां से, इसमें अर्जो resistance line होता है, उसको भी breakout हुआ, देखा, इसमें, आप देख सकते हैं, right, 1 confirmation, 2 confirmation, 3 confirmation, right, 3 confirmation मिला, तो यहां पर हम 100% बाय जाओ सकता है, इसमें, तो आपको अच्छा काच्छा मिलता है, ठीक है, वो कोई बाद नहीं है, आभी हमको देखना है, यहां पर क्यूंकि अभी downtrend में, आप ट्रेंड में है, long position में, लेकिन यह retracement दे रहा है, तो retracement कौन सा level confirm करेंगे, उसके लिए हमने एक फिवोनेसी level दलता है, यहां पर देख सकते हैं, यह फिवोनेसी level, और यहां पर आपको देखा हुआ है, वो retracement 61% होगा, तो यहां पर आएगा, तो 38 देखा रहा है, तो को पटा चल जाएगा, तो retracement क्या हुआ है, retracement क्योंकि उल्टा तरव हमें retracement करना पड़ता है, तो यह मैंने previous lower low, higher low and higher high, तो connect कर दिया है, यह 50 level cross out किया, तो जो मैंने resistance line दिया हुआ है, यहां पर देख सकते है, 61% retracement है, तो crude oil 61% retracement आने वाला है, तो उसका level होगा 4970, तो मा तो मुझे लगता है, तो तक जो 100th moving average भी उसका आसपास भी आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठोड़ा down की तुरप देखा रहा है, फिर भी वो एक big supporting zone बना के रखा हुआ है, तो यह होगा daily, अभी देखेंगे हम 4 hour, 4 hour में आप एक बात देख सकते हैं, यहां पर lower low बना के आ and make lower low, gone up again lower low, तो अब देख सकता है, यहां पर, तो last wave बना रहा है, 1, 2, 3, 4, 5, just, they are trying to make 5th wave, तो 5th wave का last point कहां पर है, मैंने जैसे देखा है daily में, 4970 में है, तो market यहां पर आने का चांसे से, तो यह 4 hour में है, थोड़ा बहुत रिटेस्मेंट देख सकता है, तो अभी हम बात करेंगे, 15 मिनिट में क्या है, 15 मिनिट पे आप देख सकता है, यह fully downtrend, right, 200 उपर में है, उसका बाद 150, उसका बाद 150, continuously smooth, आपको देखा आई दे रहा है, यह fully downtrend है, तो downtrend का हमें range कहां तक मिला हुआ है, तो यह downtrend में है, लेकिन daily uptrend में है, right, तो retracement कर रहा है, तो shorter time frame में, definitely वो तो downtrend, देखा हैंगे, downtrend, last point कहां पे मिला हमे, 61 retracement of Fibonacci, the level will be there, 4970, right, this is the level, so आपको अगर sell लेना है, तो sell इसका निचे ले सकता है, जो previous lower point, उसका breakout पे, और नहीं तो यह थोड़ा बहुत retracement दे सकता है, यहां के लिए, मैंने अगर यहां draw कर दिया, एक लाइन, तो यह थोड़ा बहुत retracement देगा, उसका बाद फिर से मारकर नीचे आने का chances हो चाकता है, so I hope you enjoyed this video, if you like this video, please like and subscribe, thanks for watching.